हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे हो। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बहुत ही खूबसूरत आइटम बना रही हूँ, जो कि बिल्कुल ही कबाड़ से मैंने बनाया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सबसे। तो देखिए, मैंने ये टेराकोटा की एक बाउल ली है और इसको मैंने पेंट कर लिया है। और पेंट करने से पहले मैंने इसके चारों तरफ़ में छेद कर लिए थे। नौ छेद मैंने चारों तरफ़ किए हैं और मैंने पानी में इसको भिगो करके रख दिया था और तब मैंने इसको छेद किए हैं। ये बहुत ही आसानी से इन पे हो जाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये मैंने नया ही एक आइटम लिया है, जो कि इसका नाम तो मुझे पता नहीं है क्या चीज़ है, लेकिन मुझे ये अच्छा लगा था। मैं ये टेराकोटा की शॉप पर कुछ सामान लेने के लिए गई थी और वहाँ मुझे ये अच्छे लगे थे। तो मेरा, मुझे idea आया कि इसका तो मैं कुछ बना सकती हूँ, तो इसलिए मैं ये दस ले आई थी। और मुझे इनका नाम तो पता नहीं है, बट मैं इनसे कुछ बना रही हूँ। आप इस टाइप का देख करके कुछ ले आइएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं इसको पेंट कर रही हूँ। तो पेंट करने के लिए मैंने इसमें तीन चार कलर यूज किए हैं, क्योंकि इस पर ये खाने टाइप के बने हुए थे तो उन्हीं को मैंने बस कलर किया है, बाकी मैंने कुछ नहीं किया। और बीच में जो ये आउटलाइन सी इसमें बनी हुई थी पहले से ही, तो उसके ऊपर मैंने गोल्डन पेंट कर लिया है। तो इस तरह से ये मेरे कलरफुल बन गए हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर इन पर ये आया है। और अब इसके ऊपर से मैं ये मिरर लगा लूँगी। तो देखिए, मिरर लगाने के लिए मैंने फेविकोल को ही यूज किया है। आप इसमें मिरर के जो शेप है, साइज़ है, आप कुछ भी चेंज करके लगा सकते हैं। बस मैं तो ये मेरे पास जो रखे थे और मुझे जैसे अच्छा लगा मैं वैसे ही मिरर इसमें लगा रही हूँ। आप अपनी पसंद के अनुसार इसमें मिरर लगाइएगा। ये बनकर बहुत ही खूबसूरत आइटम बन रहा है। मुझे तो खुद इतना अच्छा लगा था जब ये बन के तैयार हो गया था। ये मेरी उम्मीद से ज़्यादा ही अच्छा मुझे लगा है। और क्योंकि इसका मुझे नाम भी नहीं पता था, ये मैं वैसे ही लेके आ गई थी, तो इसलिए ये मुझे और भी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, क्योंकि पता नहीं था पहले ये कि बन मैं इसको ले जा रही हूँ और ये बनाने के बाद कुछ इतना प्यारा बन जाएगा। तो देखिए इतना अच्छा सा ये इसका लुक आया है। तो इस पर हम सारे जो हमने ये लगाए हैं, इनको मैं एक रोल बोल रही हूँ, तो इनके सभी के ऊपर हम मिरर को लगा देंगे। तो सभी को मैं फेविकोल की सहायता से मैंने लगा ली। और फ्रेंड, जो बाउल मैंने पेंट की थी ये सूख गई है और सूखने के बाद मैंने इस पर भी ये छोटे-छोटे से मिरर लगा लूँगी। तो देखिए जहाँ पर मैंने छेद किए थे उनके बीच में मैं ये कुछ इस टाइप के मिरर लगाऊँगी। और जो ये छेद हो रहे थे, क्योंकि इसमें मुझे अभी डोरी डालनी है तो इसलिए उस पर मैं अभी कुछ नहीं कर रही हूँ, उनका मैं बाद में कुछ कर लूँगी। तो इस तरह से हम सारे मिरर को चारों तरफ इसमें कवर कर देंगे। तो इसमें आप चाहे तो ज़्यादा मिरर भी लगा सकते हैं, मैं तो बस एक एक लगा रही हूँ और ये काफ़ी खूबसूरत बन जाएगा। तो इस तरह से हम इसके चारों तरफ में मिरर लगा लेंगे। फ्रेंड, कभी-कभी हमें अंदाज़ा नहीं होता है हम कितनी अच्छी चीज़ बना लेते हैं, लेकिन कबाड़ से अगर बनी होती है तो उसकी खुशी हमें कुछ ज़्यादा ही मिलती है। तो इसी तरह से मेरे साथ भी हुआ, मैंने ये बिल्कुल ही कबाड़ से बनाया और बहुत ही खूबसूरत आइटम बनकर तैयार हुआ है।
तो देखिए फ्रेंड, मैंने इस पर मिरर लगा लिए हैं और मिरर लगाने के बाद अब हम इसको सूखने के लिए रख देंगे। जब तक ये सूखेगी तब तक हमने ये जो ये रोल टाइप के बनाए थे, इनके ऊपर हम कुछ वर्क कर लेते हैं। तो देखिए मैंने ये एक बीट लिया है और इसके अंदर मैं निडल से ये बारीक वाला गोटा पट्टी डाल लूँगी। अब नीचे हम छोटी सी ये नोट लगा देंगे ताकि मिरर, ये जो हमने मोती डाला है, मोती में ये आर पार ना हो। तो इसलिए मैंने नीचे को इसमें एक नोट लगा ली है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, हमें इसमें आर पार निकालने से पहले इसको हम पलट करके एक बार और इस नोट के अंदर से सुई को निकालेंगे तो ये डबल करके इस पर आ जाएगा ताकि ये मोती अपनी जगह पर बिल्कुल फिक्स हो जाए। और जो ये रोल तैयार हमने किए थे, अब इसके अंदर हम निडल को डाल करके गोटा पट्टी को बाहर की साइड ले आएँगे। चौड़े वाले छेद की साइड से हम नीडल को डालेंगे और बारीक वाले से साइड से हम बाहर को निकाल लेंगे। ये एक साइड से थोड़ा सा चौड़ा और बाहर दूसरी साइड से पतला है, तो इस तरह से ये कोन टाइप का बना हुआ है। तो मैं इनको कोन ही बोलूँगी। तो कोन के अंदर से हमने ये गोटा पट्टी निकाल ली। तो सभी में मैंने ऐसे ही किया है। तो देखिए फ्रेंड, अब ये गोटा पट्टी जो हमने ऊपर लिया, इसके ऊपर हम ये बारीक वाले मिरर कट पीस लगा लेंगे। तो मैंने ये लंबे वाले मिरर कट पीस लिए थे, मेरे पास ये छोटे वाले ही रखे थे, तो इसलिए मैंने यही इसमें लगाए हैं। आप अगर इसी साइज़ के, आप अगर लंबे वाले लगाएँगे थोड़ा सा, यानी कि ये लंबे वाले मिरर को अब आप थोड़ा बड़े वाला लगाएँगे तो ये काम थोड़ा जल्दी हो जाएगा। ये क्योंकि बहुत ही छोटे-छोटे कट पीस वाले मिरर थे तो इनको लगाने में मुझे थोड़ा सा ज़्यादा वक्त लगा है। आप अगर ख़रीदने जाएंगे तो आप थोड़े से बड़े वाले लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड, ये बनकर कंप्लीट हो गए और देखिए अभी मैंने कंप्लीट लगाए भी नहीं और ये कितने खूबसूरत कोन हमारे लग रहे हैं। ये बहुत ही अच्छा कलर इस पर उभर के आया है और ये बहुत प्यारे लग रहे थे। तो देखिए ये जो छेद मैंने बनाए थे इनमें हम गोटा पट्टी को निकाल लेंगे। तो हमें फ्रेंड क्या करना है, ये जो हमने बनाए हैं इनकी हम लड़ियाँ छोटी बड़ी रखेंगे। मैंने जो मिरर इस पर चिपकाए हैं, ये पहले छोटे वाले पे मैंने चार और फिर छः सात और आठ, इस तरह से हम दो दो के अंतर से पीछे वाले को बड़ा करते चले जाएंगे। पहले नंबर का हम छोटा रखेंगे, फिर उसके बाद के हम दो दो मिरर एक्स्ट्रा करके लंबी लड़ी बनाते चले जाएंगे। और ऊपर हम ये सारे छेद को निकालेंगे और निकाल करके हम ऊपर एक नोट लगा देंगे। और ये एक रिंग टाइप का मैंने इसमें डाल लिया है ताकि इसको मैं हैंग कर सकूं। ये भी मैंने एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल को काट करके बनाया था। तो देखिए इस तरह से हमने सबको इसमें डाल लिया है। और ये डालने के बाद जो हमने छेद बनाए थे, जहाँ से हमने गोटा पट्टी को निकाला है, उसके ऊपर से मैं ये तिकोने वाले मिरर लगा लूँगी ताकि ये जो छेद है ये दिखे भी नहीं और इसके ऊपर डेकोरेशन भी हो जाए। तो फ्रेंड इस तरह से ही हमारी बाउल जो है पूरी कंप्लीट हो गई है। और देखिए ये ऊपर से भी कितनी अच्छी लग रही है।
और अंदर की साइड से हम जब देखेंगे इसको लगा हुआ ये विंड चैम है और जो कि बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारी सी सुरीली सी आवाज़ निकाल रहा है। आप इसकी धीमी सी आवाज़ सुन के बहुत ही खुश हो जाएँगे। इसमें एक बहुत ही अच्छी सी आवाज़ निकल रही है, जो कि मैं कैमरे में आपको डायरेक्ट तो शायद नहीं सुना पाऊँगी क्योंकि यहाँ पर शोर थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है। फिर भी फ्रेंड मैं कोशिश करूँगी अगर आपको तो देखिए फ्रेंड, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो एक आवाज़ आई होगी, थोड़ा सा पंखे की आवाज़ इसमें कुछ ज़्यादा आ रही थी, इसलिए मैंने ज़्यादा लंबा इसको नहीं खींचा है, वरना ये बहुत ही खूबसूरत आवाज़ आ रही है। बिल्कुल विंड चाइम हमारा बहुत ही अच्छा बना है और मैंने अब इसको हैंग कर दिया है। तो फ्रेंड तो फ्रेंड देखिए, आपको मेरा ये कबाड़ से बना हुआ खूबसूरत सा डेकोरेशन आइटम कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके और आपको भी सस्ते और ज़ीरो कॉस्ट वाले बहुत ही अच्छे आइडियाज़ आगे भी मिलते रहें। और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अपने अच्छे से दीपावली को मनाइएगा। Bye bye.